नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube हिंदी साहित्य में। और जो आज का हमारा अध्याय है, अध्याय नंबर 21 है दोस्तों, जिसमें हम चर्चा करने वाले हैं वल्लभ संप्रदाय और जिसके प्रवर्तक वल्लभाचार्य जी हैं। यानी बल वल्लभ संप्रदाय के जो प्रवर्तक हैं वल्लभाचार्य, उनके बारे में चर्चा करेंगे। और वल्लभ संप्रदाय सगुण भक्ति धारा की कृष्ण भक्ति शाखा का एक संप्रदाय है, तो इसके बारे में हम चर्चा करेंगे दोस्तों। इसलिए आप जल्दी से जल्दी जुड़ जाएं और अपने हिंदी साहित्य का पूरा आनंद लें दोस्तों, और हमारी वीडियो को लाइक करें दोस्तों और चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए अपने बिंदु को शुरू करते हैं। और बिंदु है दोस्तों वल्लभ संप्रदाय और इसके प्रवर्तक वल्लभाचार्य हैं। तो पहला बिंदु देखेंगे, वल्लभाचार्य जी सुल्तान सिकंदर लोदी तथा बाबर के समकालीन थे। वल्लभाचार्य जी सुल्तान सिकंदर लोदी तथा बाबर के समकालीन थे। वल्लभाचार्य का जन्म सन 1478 ईस्वी में चंपारण ग्राम में हुआ था और इनकी पत्नी का नाम मधुमंगल और इनके पुत्र गोपीनाथ विट्ठलनाथ थे। इनके दो पुत्र थे, गोपीनाथ और विट्ठलनाथ। इनकी भक्ति पुष्टि मार्गी थी और यह पुष्टि मार्गी जो इन्होंने चलाया था वल्लभाचार्य जी ने वल्लभ संप्रदाय में, ठीक है, तो इनकी भक्ति पुष्टि मार्गी थी। दूसरा बिंदु है बल्लभ वल्लभ संप्रदाय में कृष्ण को पूर्णानंद पूर्ण पुरुषोत्तम परम ब्रह्मा माना गया है। पुष्टि मार्गी भक्ति में पुष्टि या भागवत को कृपा कहा गया है। भागवत महापुराण में लिखा है, पुष्टि किन में पोषणम पोषणम किम तदनुग्रह भगवत कृपा। तो इसको एक बार और अध्ययन करेंगे। पहला बिंदु है, वल्लभाचार्य जी सुल्तान सिकंदर लोदी तथा बाबर के समकालीन थे। वल्लभाचार्य का जन्म सन 1478 ईस्वी में चंपारण ग्राम में हुआ था। इनकी पत्नी का नाम मधुमंगल और इनके दो पुत्र थे, गोपीनाथ और विट्ठलनाथ, और इनकी भक्ति पुष्टि मार्गी थी। यह आपको याद रखना है। और दूसरा बिंदु है, वल्लभ संप्रदाय में कृष्ण को पूर्णानंद पूर्ण पुरुषोत्तम परम ब्रह्मा माना गया है। पुष्टि मार्गी भक्ति में पुष्टि या भागवत को कृपा कहा गया है। और भागवत महापुराण में लिखा है कि ये दोहा जो है, श्लोक आपको याद रखना है। क्या? पुष्टि किन में पोषणम पोषणम किम तदनुग्रह भगवत कृपा, यह आपको याद रखना है। और पहले बिंदु में यह याद रखना है कि वल्लभाचार्य सिकंदर लोदी तथा बाबर के समकालीन थे और जन्म इनका चौदह सौ अठहत्तर ईस्वी में हुआ था। कहाँ हुआ था? चंपारण ग्राम में हुआ था। और इनकी पत्नी मधुमंगल और इनके दो पुत्र गोपीनाथ और विट्ठलनाथ थे और इनकी भक्ति दोस्तों पुष्टि मार्गी थी, यह भी आपको याद रखना है। और दूसरे बिंदु में वल्लभ संप्रदाय में कृष्ण को पूर्णानंद पूर्ण पुरुषोत्तम परम ब्रह्मा माना गया है। पुष्टि मार्गी भक्ति में पुष्टि या भागवत को कृपा कहा गया है, यह आपको याद रखना है दोस्तों। और भागवत महापुराण में लिखा है कि पुष्टि किन में पोषणम पोषणम किम तदनुग्रह भगव भगवत कृपा, यह आपको याद रखना है। तो इसी के साथ हम अगले बिंदु की ओर चलते हैं दोस्तों और देखते हैं कि अगला बिंदु कौन सा है। और अगले बिंदु की ओर चलते हैं और अगला बिंदु हमारे सामने है दोस्तों। बिंदु है पुष्टि मार्गी भक्ति में तीन प्रकार के मार्ग माने जाते हैं। जो पुष्टि मार्गी थी उसमें तीन प्रकार के मार्ग माने गए हैं। कौन कौन से? प्रथम पहला है मार्ग, दूसरा जीव और तीसरा भक्त। ये तीन जो मार्ग हैं वह पुष्टि मार्गी में माने गए हैं दोस्तों। दूसरा बिंदु है वल्लभाचार्य ने चार ग्रंथों की रचना की थी। वल्लभाचार्य ने चार ग्रंथों की रचना की थी। पहला पूर्व मीमांसा भाष्य, दूसरा है उत्तर उत्तर मीमांसा या ब्रह्मसूत्र भाष्य। तो इसमें देखेंगे दूसरे, दूसरा जो ग्रंथ है उत्तर मीमांसा या ब्रह्मसूत्र भाष्य, तो यह ग्रंथ अणुभाष्य के नाम से प्रसिद्ध है। जो उत्तर मीमांसा या ब्रह्मसूत्र भाष्य है यह अणुभाष्य के नाम से प्रसिद्ध है, परंतु यह वल्लभाचार्य का, यह वल्लभाचार्य का अधूरा ग्रंथ है। इसे इनके पुत्र विट्ठलनाथ ने पूरा किया था। जो उत्तर मीमांसा या ब्रह्मसूत्र भाष्य है इसको अणुभाष्य के नाम से जाना जाता है और यह वल्लभाचार्य का अधूरा ग्रंथ है और इस ग्रंथ को वल्लभाचार्य के पुत्र विट्ठलनाथ ने पूरा किया था। यह आपको याद रखना है, यह एग्जाम में पूछा जा सकता है। और तीसरा है सुबोधनी टीका, सुबोधनी टीका और यह श्रीमद् भागवत की सूक्ष्म टीका है। यह श्रीमद् भागवत की सूक्ष्म टीका है। और नंबर चार है तत्वदीप निबंध। ये चार ग्रंथ जो हैं वल्लभाचार्य जी के हैं, इनको आप, आपको याद रखना है। चलिए दोस्तों इसका एक बार और अध्ययन करते हैं। तो पहले बिंदु को देखेंगे। पुष्टि मार्गी भक्ति में तीन प्रकार के मार्ग माने जाते हैं।
जो पुष्टि मार्ग की भक्ति है, उसमें तीन प्रकार माने जाते हैं। पहला मार्ग, दूसरा जीव और तीसरा भक्त। यह भी याद रखना है। और दूसरा बिंदु है, बल्लभाचार्य ने चार ग्रंथों की रचना की थी। पहला पूर्व मीमांसा भाष्य, दूसरा उत्तर मीमांसा या ब्रह्मसूत्र भाष्य, और यह ग्रंथ अणुभाष्य के नाम से प्रसिद्ध है। परंतु यह बल्लभाचार्य का अधूरा ग्रंथ है, जिसे इनके पुत्र विट्ठलनाथ ने पूरा किया था दोस्तों। तीसरा है सुबोधनी टीका। यह है श्रीमद् भागवत की सूक्ष्म टीका है। यह याद रखना है कि सुबोधनी टीका जो बल्लभाचार्य की रचना है, यह है श्रीमद् भागवत की सूक्ष्म टीका है। और चार है तत्वदीप निबंध। यह चारों ग्रंथ आपको याद रखने हैं जो बल्लभाचार्य जी ने लिखे थे। और अब अगले बिंदु की ओर चर्चा करते हैं दोस्तों। चलिए दोस्तों, अगले बिंदु की ओर चर्चा करते हैं और बिंदु हमारे सामने है। और पहला बिंदु है दोस्तों, वल्लभ संप्रदाय में अष्टयाम की सेवा का उल्लेख है। तो कौन कौन से हैं अष्टयाम की सेवा के नाम और क्या क्या नाम है उनके और कौन कौन से हैं वे? तो पहला है मंगलाचरण, पहला है मंगलाचरण, दूसरा श्रृंगार, तीसरा ग्वाल और नंबर चार है राजयोग, नंबर पाँच उत्थान, नंबर छः भोग और नंबर सात संध्या आरती और नंबर आठ शयन। ये दोस्तों आठ हैं बल्लभ वल्लभ संप्रदाय में अष्टयाम अष्टयाम की सेवा का उल्लेख इन आठ जो चरण हैं इनमें किया गया है। जैसे मंगलाचरण है तो यह प्रातः मंगलाचरण जो सुबह होती है सूर्य निकलने से पहले उससे संबंधित है। फिर श्रृंगार यानी उसके बाद मनुष्य को स्नान करना चाहिए, अपने शरीर की साफ सफाई करनी चाहिए। फिर तीसरा ग्वाल यानी उसके बाद कुछ भोजन ग्रहण करना चाहिए। फिर चार है राजयोग, फिर अपने काम काज की ओर ध्यान देना चाहिए। फिर है उत्थान और भोग, फिर शाम दोपहर को या शाम को जो भी आपको थोड़ा बहुत खाना है उससे संबंधित है। साथ है संध्या आरती और फिर शाम के समय संध्या आरती करनी चाहिए। और फिर आठ है शयन यानी फिर आपको सोना चाहिए दोस्तों। यह आठ अष्टयाम है और इनका उल्लेख बल वल्लभाचार्य ने वल्लभ संप्रदाय में अष्टयाम की सेवा के नाम से इनका उल्लेख किया है। और फिर है दूसरा बिंदु, सन 1519 ईस्वी में वल्लभ वल्लभाचार्य के शिष्य पूरनमल खत्री ने गोवर्धन पर्वत पर श्री नाथ जी का मंदिर बनवाया था, जिसका प्रबंध दायित्व कृष्णदास पर था। यह भी आपको याद रखना है क्या कि सन 1519 ईस्वी में वल्लभाचार्य के शिष्य पूरनमल खत्री ने गोवर्धन पर्वत पर श्री नाथ जी का मंदिर बनवाया था और जिसका प्रबंध दायित्व कृष्णदास पर था।
और तीसरा बिंदु है, सन पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में विट्ठलनाथ ने अपने चार शिष्य और बल्लभाचार्य ने अपने चार शिष्यों के साथ मिलकर अष्टयाम, वो सॉरी दोस्तों, अष्ट छाप की रचना की थी। बल्लभाचार्य के चौरासी तथा विट्ठलनाथ के कुल दो सौ दो सौ बावन शिष्य थे। यह भी याद रखना है दोस्तों, और इसमें सारे ही बिंदु महत्वपूर्ण हैं और इसमें से सभी परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं। ये भी पूछा जा चुका है कि बल्लभाचार्य ने वल्लभ संप्रदाय में अष्टयाम की सेवा का उल्लेख किया है, तो वह कौन-कौन से हैं, तो आप बता दोगे मंगलाचरण, श्रृंगार, ग्वाल, राजयोग, उत्थान, भोग, संध्या आरती और शयन। और दूसरे बिंदु में पूछे, दूसरे बिंदु में भी परीक्षा में पूछा जा चुका है क्या कि बल्लभाचार्य के किस शिष्य ने गोवर्धन पर्वत पर श्रीनाथ जी का मंदिर बनवाया था। तो बल्लभाचार्य के जो पूरनमल खत्री थे, जो बल्लभाचार्य के शिष्य थे पूरनमल खत्री, उन्होंने गोवर्धन पर्वत पर श्रीनाथ जी का मंदिर बनवाया था और जिसका प्रबंध दायित्व कृष्णदास पर था, यह भी पूछा जा चुका है। और तीसरे बिंदु में कि विट्ठलनाथ ने अपने शिष्य बल्लभाचार्य, सॉरी दोस्तों, विट्ठलनाथ ने अपने चार शिष्य और बल्लभाचार्य ने अपने चार शिष्यों के साथ मिलकर अष्ट छाप की रचना की थी और बल्लभाचार्य के चौरासी तथा विट्ठलनाथ के कुल दो सौ बावन शिष्य थे। तो इस बिंदु में पूछा जा चुका है कि विट्ठलनाथ ने और बल्लभाचार्य ने किसकी रचना की थी, दोनों ने मिलकर किसकी रचना की थी, तो अष्ट छाप की रचना की थी। यह परीक्षा में पूछा जा चुका है दोस्तों, यह आपको याद रखना है। चलिए अगले बिंदु की ओर चर्चा करते हैं। और अगला बिंदु है दोस्तों, अष्टछाप कवियों का संक्षिप्त परिचय, यानी अष्टछाप के जो कवि हुए उनके बारे में चर्चा करेंगे। तो पहले हैं कुंभन दास। कुंभन दास दोस्तों वल्लभ संप्रदाय के कवि हैं और वल्लभ संप्रदाय में जो अष्टछाप है उसके कवि माने जाते हैं कुंभन दास जी। तो कुंभन दास जी के बारे में चर्चा करेंगे। तो कुंभन दास प्रथम अष्टछाप कवि माने जाते हैं। कुंभन दास जी प्रथम अष्टछाप कवि माने जाते हैं। यह है आपको याद रखना है क्या कि अष्टछाप के प्रथम कवि कुंभन दास माने जाते हैं। चलिए आगे। इनका जन्म सन चौदह सौ अड़सठ ईस्वी में जमुनावतो उत्तर प्रदेश में हुआ था। कुंभन दास जी का जन्म चौदह सौ अड़सठ ईस्वी में जमुनावतो उत्तर प्रदेश में हुआ था और इनकी मृत्यु सन पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में हुई थी।
इनके गुरु का नाम बल्लभाचार्य था। ये बल्लभाचार्य के शिष्य थे और इन्होंने सन चौदह सौ बयानवे ईस्वी में दीक्षा प्राप्त की थी। जाति से यह क्षत्रिय थे। यह अकबर के निमंत्रण पर फतेहपुर सीकरी चले गए थे और जाते हुए लिखते हैं, जाते हुए इन्होंने लिखा था कि क्या लिखा था, तो आप बिंदु देख रहे हो कुंभन दास का कथन। तो इन्होंने लिखा था कि संतन को कहाँ सीकरी, संतन को कहाँ सीकरी हो काम, आवत जात पन्हैया टूटी विसारे गयो हरि नाम। यह कुंभन दास जी का कथन है। क्या एक बार और देखेंगे इसको कि संतन को कहाँ सीकरी हो काम, आवत जात पन्हैया टूटी विसारे गयो हरि नाम। यह कुंभन दास का कथन है। इसको आप दो तीन बार ज़रूर पढ़ना, क्योंकि ऐसे ऐसे जो कथन है ये पूछे जा सकते हैं, तो आपको यह याद रखना है। चलिए एक बार और अध्ययन करते हैं इसका, कुंभन दास का। और कुंभन दास जी अष्टछाप के प्रथम कवि माने जाते हैं। इनका जन्म चौदह सौ अड़सठ ईस्वी में जमुनावतो उत्तर प्रदेश में हुआ था और इनकी मृत्यु सन पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में हुई थी। इनके गुरु का नाम बल्लभाचार्य था और इन्होंने सन चौदह सौ बयानवे ईस्वी में शिक्षा प्राप्त की थी। जाति से यह क्षत्रिय थे। यह अकबर के निमंत्रण पर फतेहपुर सीकरी चले गए थे और फतेहपुर सीकरी जाते हुए यह कहते हैं कि संतन को कहाँ सीकरी हो काम, आवत जात पन्हिया टूटी विसारे गयो हरिनाम। यह आपको याद रखना है दोस्तों। दोस्तों आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे और वीडियो को लाइक और शेयर नहीं कर रहे दोस्तों, ऐसा मत करो दोस्तों। इससे क्या होगा, इससे मेरा मनोबल टूटेगा दोस्तों और मैं वीडियो नहीं बना पाऊँगा। दोस्तों अगर कोई आपको परेशानी है तो आप मैसेज मैसेज कर सकते हो, कमेंट कर सकते हो दोस्तों, जिससे मैं उस समस्या का समाधान कर सकूं दोस्तों। ऐसा नहीं है दोस्तों, ज़िंदगी भर जो है व्यक्ति मनुष्य पूरे जीवन भर कुछ ना कुछ सीखता रहता है और मैं दोस्तों सीख रहा हूँ और आप भी सीख रहे हो और जब तक सीखते रहेंगे जब तक हम ज़िंदा हैं दोस्तों। तो इसलिए पूर्ण कोई चीज़ नहीं है, पूर्ण होने के लिए अभ्यास की ज़रूरत होती है और हम अभ्यास कर रहे हैं। तो इसलिए दोस्तों अगले बिंदु की ओर चर्चा करेंगे और अगला बिंदु देखते हैं कौन सा है। और अगला बिंदु दोस्तों हमारे सामने है सूरदास जी। बिंदु है पहला सूरदास जी। तो सूरदास जी कृष्ण भक्ति शाखा के प्रमुख कवि माने जाते हैं, जो अपने नेत्रों से विहीन थे और उन्होंने नेत्र ना होते हुए भी ऐसा काम किया, ऐसी काव्य रचना की जिसका वर्णन आज हम कर रहे हैं और पूरा समाज, विश्व सूरदास जी को जानता है। तो इनके बारे में चर्चा करेंगे दोस्तों। चलिए शुरू करते हैं। सूरदास जी का जन्म वैशाखी शुक्ल दिन मंगलवार संवत 1533 ईस्वी में हुआ था। सूरदास जी का जन्म वैशाखी शुक्ल दिन मंगलवार संवत 1533 ईस्वी में हुआ था। ये बल्लभाचार्य से 10 दिन छोटे थे। जो बल्लभाचार्य थे उनसे 10 दिन छोटे थे सूरदास जी। इनका जन्म सन 1478 ईस्वी में हुआ और मृत्यु सन पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में मानी जाती है। यह दोस्तों याद रखना है आपको क्या कि सूरदास जी का जन्म वैशाखी शुक्ल दिन मंगलवार को संवत 1533 ईस्वी में हुआ था। संवत 1533 ईस्वी में हुआ था और ये वल्लभाचार्य से 10 दिन छोटे थे दोस्तों। और नीचे देखेंगे इनका जन्म सन ऊपर दोस्तों संवत है 1533 में हुआ था सूरदास जी का जन्म, और नीचे सन सन है दोस्तों 1478 ईस्वी में हुआ था और इनकी मृत्यु सन पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में मानी जाती है। यह आपको याद रखना है। अगर परीक्षा में संवत पूछे तो 1533 और सन पूछे तो 1478, यह याद रखना है आपको। दूसरा बिंदु है श्याम सुंदर दास। श्याम सुंदर दास, रामचंद्र शुक्ल, हजारी प्रसाद द्विवेदी, सूरदास का जन्म। इसको दूसरे बिंदु को दोबारा देखेंगे दोस्तों। श्याम सुंदर दास, रामचंद्र शुक्ल, हजारी प्रसाद द्विवेदी, सूरदास का जन्म स्थान रुनकता गऊ घाट को मानते हैं। इसमें विद्वानों में मतभेद है। कोई विद्वान इनका जन्म स्थान उत्तर प्रदेश शाही को बताता है और कोई रुनकता गऊ घाट को बताता है। तो आप जौन सा भी परीक्षा में पूछे वो आंसर आप दोगे। तो दूसरा बिंदु देखेंगे कि श्याम सुंदर दास, रामचंद्र शुक्ल, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने सुंदर दास सुंदर दास जी का जन्म स्थान रुनकता गऊ घाट को मानते हैं। और दूसरा है, तीसरा बिंदु है वार्ता साहित्य डॉक्टर नगेंद्र गणपति चंद्रगुप्त सूरदास जी का जन्म शाही को मानते हैं जो उत्तर प्रदेश में स्थित है। यह आपको याद रखना है दोस्तों। तो अब हम अगले बिंदु की ओर चर्चा करते हैं और देख देखते हैं दोस्तों अगला बिंदु कौन सा है। चलिए दोस्तों, बिंदु हमारे सामने है। बिंदु है पहला, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने लिखा है कि सूरदास जी ही ब्रज भाषा के कवि थे और लीलागान का महान समुद्र सूरसागर ही उसका प्रथम काव्य है।
और दूसरा बिंदु है, बल्लभाचार्य जी ने सूरदास को उपदेश दिया था। तो क्या उपदेश दिया था जानेंगे। सूर है के घिघियात काहे कुहे, कुछ भगवत लीला वर्णन करो। यह बल्लभाचार्य जी ने सूरदास को उपदेश दिया था। क्या कि सूर है के घिघियात काहे कुहे, कुछ भागवत लीला करो वर्णन, कुछ भागवत लीला वर्णन करो। यह वल्लभाचार्य जी ने सूरदास को उपदेश दिया था। और तीसरा बिंदु है, सूरदास जी द्वारा रचित 25 ग्रंथ बताए गए हैं, जिनमें तीन ही उपलब्ध हैं। वैसे तो सूरदास जी द्वारा जो रचित ग्रंथ है वह 25 माने जाते हैं, किंतु खोजबीन के अनुसार इनके तीन ही ग्रंथ उपलब्ध होते हैं दोस्तों। पहला है सूरसागर, दूसरा सूर सरावली और तीसरा साहित्य लहरी। ये तीनों सूरदास जी के प्रमुख ग्रंथ हैं और इसका एक बार और अध्ययन करते हैं। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने लिखा है कि सूरदास जी ही ब्रज भाषा के प्रथम कवि थे और लीला गान का महान समुद्र सूरसागर ही उसका प्रथम काव्य है। और दूसरा बिंदु है, बल्लभाचार्य जी ने सूरदास को उपदेश दिया था, सूर है के घिघियात काहे कुहे, कुछ भगवत लीला वर्णन करो। और तीसरा बिंदु है, सूरदास जी द्वारा रचित 25 ग्रंथ बताए गए हैं, जिनमें तीन ही उपलब्ध होते हैं दोस्तों। कौन कौन से? पहला सूरसागर, सूर सरावली और नंबर तीसरा है साहित्य लहरी। ये तीन ही सूरदास जी के ग्रंथ उपलब्ध होते हैं दोस्तों और इनका वर्णन हम अगले बिंदु में करने वाले हैं। और चलते हैं इन रचनाओं का और इन रचनाओं के बारे में जानेंगे। अगले बिंदु की ओर चलते हैं दोस्तों। और अगला बिंदु हमारे सामने है दोस्तों, सूरदास जी। सूरदास जी द्वारा रचित 25 ग्रंथ माने गए, माने जाते हैं, किंतु इसमें तीन ही उपलब्ध हैं, सूरसागर, सूर सरावली, साहित्य लहरी। तो जो सूर सरा, सूरसागर है, इसका वर्णन करेंगे। तो दोस्तों सूरसागर सूरसागर का सर्वप्रथम संपादन कलकत्ता में सन 1841 ईस्वी में राग कल्पद्रुम नाम से हुआ था। सूरदास कृत सूरसागर का उपजीव्य भागवत महापुराण का दसम स्कंद है। यानी सूरसागर जो है इसका सर्वप्रथम संपादन कलकत्ता में 1841 ईस्वी में हुआ था और राग कल्पद्रुम नाम से हुआ था। सूरदास कृत सूरसागर का उपजीव्य भागवत महापुराण का दसम स्कंद है दोस्तों, यह आपको याद रखना है। और अगले जो सूर सरावली है और साहित्य लहरी है, इसकी चर्चा हम अगली वीडियो में करेंगे दोस्तों, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, इसलिए हम अगली वीडियो में अध्याय बाईस में इसका अध्ययन करेंगे।
और मेरी आपसे प्रार्थना है, मेरा आपसे अनुरोध है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें और हमारा मनोबल बढ़ाते रहें दोस्तों। और इसी के साथ मैं आपको बताऊंगा कि आपको किस तरह से तैयारी करनी है अपनी परीक्षा की। तो यह मैं अगले अध्याय में आपको बताऊंगा दोस्तों। तो मैं आपसे विदा लेता हूं और दोस्तों आपका धन्यवाद करता हूं हमारी वीडियो देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, धन्यवाद।